अलोग फ्रेंड्स गूद मॉर्निंग इस देव फाइव इन एंपी ट्रिप कटन्स पीछे गी है कोटी दौशनी बढ़ गी है तो आज हमारा जबलपूर यह यह एक अलोग कि इस ट्रिप का लास्ट टेय है गूमने वाइस और अभी हम लोग है जबलपूर में और यहां से न बेटागाट का तो अच्छी जगह है तो अभी निकलते हैं वहां के लिए चेक आउट कर रहे हैं चेक आउट करते ही घूमने जाएंगे बेटागाट और बेटागाट में लगवाद 2-5 गंटे लगेंगे और फिर हम निकल पढ़ेंगे अपने होम टाउम करनाल के लिए ज तो वहां से फ्री होके लंच करके जहां तक निकलते हैं निकलेंगे जैसे जांसी या गवालियर जहां भी लगेगा तो वहां ब्रेक ले ले लेंगे होटल का नाम है रॉयल और बेट तो स्केस देखो कितना पार्किंग का कि अपनी गाड़ी को स्टार्ट पर लगा है कि वहां अच्छा उट रहा है आना पीना रहना हर तरह से बहुत भी खुले-खुले रूम से बड़े-बड़े सिक्दूं कि अपने एक बड़ी है कि टैंक फुल भी करवाई लेंगे यार कि पार्ट में से बाहर आके दुवारा होटल गेंदर एंट्री लेनी है कि अब यहीं से है कि सबको पिक कर दो है कि कार वाशन वाले में लिए अब यहां गाड़ी को बहुत तरह से लिए पर अब अब बहुत थरा वाट अचली अब यहीं अब यहीं आल है अब यहीं अजिए अब शर्क टाशाई क्याने जब अगर रगाड़ी वें अब हाहीं के हात लगाने से इस रोजा कोल्ड़ करने से अब टो चिन जोड़ें और यहां अब आपर जोड़ियों अब हैंजतीं चल जाता है और तो आई दरs के पर अब भी हम लोग आगे हैं गूगरा वाटरफॉल तो आज का फर्स्ट पॉइंट है तो यह आज का फर्स्ट पॉइंट है यह है गूगरा वाटरफॉल यह है यह है यह है यह है यह आज जीक से वाटरफॉल तो यह है यह कुछ नरमदा नहीं है वाट नरमदा जा है इसमाना इसमानी है यह है यह हम पहुचेगा है बेड़ा घाट जो मेन अट्रेक्शन है यह यह है यह आगया दुमादार वाट्सर पॉज यह यह यहां पर ने गाट बनावागा था यह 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 इसमान भी करते हैं अब आता है मेन अट्रेक्शन भी जगह कोई कहा गया कि यह जैसा भी रहते हैं वैसा ही है आप देखो आप अब मुला रहे ना आओ वादार वाटरपोर वोडेक्शन भादी गाट इतना जार है यहां पर दो तरह की पार्किंग बनी हुए एक तो जो अपर रोड इसके उपर है पार्किंग जहां से टॉली चलती है और एक थोड़ा नीचे आके भी पार्किंग है तो जहाद डिस्टेंस नहीं है आप उपर ही खड़ी कर सकते वाड़ी तेकिन नीचे लिए कि पैनल कम चल यह एक एंट्री थीस लगती है गेट के उपर अभी दिखाऊंगा मैं आपको उपर खड़ी करोगे तो आई तिंक पचासे ग्रुपे लगेंगे तब भी दिखाता हूं यह है वो गेट 200 रुपे एंट्री लेकिन जो एक्चुल इसकी पार्किंग है जो अपर रोड पर है हो यह वाली है है यहां से लगवा कि 100 मिट रॉर है और वहां से ट्रॉली चलता है तो अब दिखा जाए तो उपर इखडी करो यार वहीं से ट्रॉली पकड़के कहीं जाना जाओ रेस्टरंट में गूंकियाओ उसके वज आपिस सीडियां उत्रों नीचे चले जाओ पार्च करें पार्च करें पार्च करेंड़ करता है तो यह रहा है यह करें यह करें है तो बहुत बढ़ा रही सिर्व पांसर में दूखिया जाओ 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 योगपन ताइची है तो इसमें जाएंगे तो ये देटिया साढ़े पांसर बहुत बास ने हम लोग जा रहे हैं गाड़ी से एक जोबी मों थोटल फिर फिले यह दिखा ही ओपन ऑफन क्या घंग और चीव में इसे स्थी पोइंट सो बताघे है कोई पिंक मारबल ईंधिया का न आटी गेश्ण बोल रहे तो देखने जा रहे है आदे ग़ंटे का टाइम बोल्राइज होने इतना लेता है तो निकलते हैं देखते हैं अधाल अब हाले जारे जा मैं अगी बट्टोंगा जी कोई आई रहा हुआ में को जी नेनों की पिर्टी सीटे पर तीन लोग बट्टोंगे ये बैड़े आई समय बैड़े जेंगे हम अरे वारी ये लोग चले मेरी लुना हाँ ये ये भी तक जिंता है ये उपन गाड़ी है हमारी सामने जो पेड़ दिख रहा है वहां से जो मार्वल का जॉंट बना हुआ है ये जॉंट के पीछे का मार्वल पिंक होता गुलाबी कलर का देखी दा उधर का और ये वाला जो जॉंट आंगे वाला दिख रहा है उसके इस साइट का मार्वल आंगे का ये पूरा वाइट होता है ये दो पिरकार का मार्वल यहां देखने मिलता पिंक और वाई और पानी के अंदर गहराई त्षीष से 40 मिलत है अभी पानी के अंदर पानी इसमें हमेशा रहता जहां सो वह लाइन दिख रही न काली-काली उतना पानी गर्मी की टेम तक रहता इस नदी में इससे कम नहीं होता कोई बजय हो जाती है तो डाम से पानी कम कर दिया जाता है उन बरसाद में तेज़ पा पानी निए पॉरा प्रक होता है यह फेड़ा गाट चारो तरफ से पानी के अंदर हो जाता है उर रोभे में जहां आप उतर के खड़े थी वहां पे पट्चीश मीट पानी बहर जाता है गोपाला के गेट तक पानी रहता है तो रूप पे चलता है बंद हो जाता है सब बंद देखने के लिए आंगे से जो बिरिज बना है ना तिलवारा नाकपुर हाईवे में वहां से घूम करके इस रोग से आना पड़ता है इस रोग से अपना आए है तो यह खड़ी अपनी लाल परी अब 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 बैटर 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 अब तो यह वापसी के लिए निकल लिए अब जाएंगे सीधा बोटिंग वल एडिया पे बोटिंग करेंगे उसमें लगवा चालिशास मिट लगेंगे वो करके और फिर लंच करेंगे धन वापसी यह जाज़ी यह ज़ाए करेंगे ज़िए अब जाए कि अब बताओं भाई अगर उपर से आपने व्यू लेना है तो यह वर्थ है दरवाइस इतना कुछ खास नहीं है पांसो मिटर की तो वैसे सारी है यह इतना बड़ा टूरिस प्लेस है और पार्किंग के लिए कोई जगा नहीं है मुश्का से साथ अड़ गाड़ी अंदर खड़ी होती है तो गाड़ी हमने का घड़ी करिए प्लाओ अगया है दिन जाने है कि अगया है तो फुझी टिकट मिली है फिफ्टी रुपीज पर आड़ जाने आने से कर दो हुआ है अंगी कि अदो इस अधिक है अधिए बहुत नीची है शिडिया से थो ठक जोगे तो या कि अंदरा सु रुपे में ये बोट करिया है अगर आपके शेरिंग में जाना है तो ये बोट के अंदर आगे हम लो अब ये भीया अपनी कमेंटरिंग स्कार्ट करेंगे कि अज़े अपने अपनी से चौड़िये हात जही बेठे बोने नात बोट कर वगवाने की जया है जो नहीं जोड़ता हात तो बाहर आजाते हैं दारा की अनने को सब तो दीश निकाल के श्काप्ना की आहए आप लोग उन्पर दीखे जाड और नीचे में पहाड आप लोग कर रहे हैं नौका में आएगा मार्बल का साइड और बोलेगा गाईड अभी देखो आप लोग चाहिए अभी तो बाबुजी ये टेलार है पिच्चर इसकी बाकी है बैटरी को बचा के रखिये मुखड़ को सजा के रखिये तो नहीं आप 200 दिंगे अभी आंगे यहीं पर आएदे सुनील दात प्रेम नात रेखा सुनील दात ने प्रेम नात को उड़ा उड़ा के फेका तभी से ने परिये गड्डी के अंदर बेता मारते मारते दीखें कि कि अध़ता कर दिया पत्ता तक ग्रेंड पड़े पाजु में देखींगे गुलाभी कलर पिंक मार्बली यहीं पर नहांके बेड़ी ती रेखा उसकी साड़ी का कलर रेखा उतनी जगा मार्बल पींक हो गया शा बच्चे लोग बताओ अपना पोटांगी किस साथ जाएगा लेब चलोगे राइड बताने वाले को है वंबर प्राइड और कीजे डिसाइड राइड अर बोलते है जो सही बताएगा उनको यही उतारा जाएगा यह हैं में ब्यूटी वास्टेटिव वाउ व्यूटीफुल मस्वे Baptist अशूर्ण देत कैरे प्रूट χोश सबुड़र ही आसर उस्तव कंटव मतारा छा था उद्वाज का आप कर लीजे फुटो गेराव फुटो गेराव फुटी बट्टी है कि आपकर आपकर आपको दिख रहे होंगे यह लोग वाइट लाइट गुल्डन उसामें देखोंगें तो थाई भी तो जब गुम्दाशना हो गया है खातम बेटा घाट से भी फारी कोगे अब करेंगे लच और निकलेंगे जहांसी के लिए इसमें लोकेशन डाली है वह डाली है जहांसी की जहांसी में एक होटेल है स्ट्रोबर पोटिको जो कि यहां से दिखा रहा है लगबग साड़े साथ घंटे का रस्ता तो ऐगेस की छे और हमेशा जहांसी में रुकना पड़ेगा बाक्य भी निकलते हैं कि भी लच भी करना है तो फिर प्लैम करते हैं तो यह बहार निकलते हैं एक होटेल आगया है यह होटेल आप्शन्स रास्ते में यह खाना खाए था अच्छा है घाना इनका पेट पुजा होगी और अब बज प्लैन करेंगे कि यहां से जहांसी तक पहुंचते पहुंचते ही हमें रात के 11.30 कर बच जाएंगे तो यह लेके प्रभू का नाव निकलते हैं यहां से करेंगे देखेंगे इनी का राज है अब बारी शुरू होगी भाई जो लो कोई बाद नहीं अभी सामने जंक्षन आ रहा है जो कि एनेच 44 और 45 का इंटरसेक्ट है यह नहीं कि अभी हम एनेच 45 पे इसको हम छोड़ देंगे और एनेच 44 को जोइन करेंगे एनेच 44 जैसे मैंने पहले बताया था पिछले ब्लॉग में यह है इंडिया का सबसे बड़ा हाइवे लॉंगेस्ट हाइवे यह जो कि श्री नगर से चलके करने कमारी तक है और यही जो हाइवे है वो हमारे होम टॉन को भी कनेक करते करनाल को तो यह अगर म में इस हाइवे के उपर रहूं और रहूंगा भी सीदा सीदा जाएंगे तो कनाल को जाएंगे तो करनाल को जाएंगे इस बहार इसे पर कहरी डादिया इना कोई दग से नजर आ रहा है वह इतनी देज इसे सावन के मीने पर होती है यह अब बारिश बंद हुई है पिछले तो तन किलोमेटर से तो बढ़िया है सागता हुआ मुझ है इना तो बहुत ही पराल था यह बजे है साड़े आठ और पूरी फॉग है बाहर अलागी कैमरे में जादा अच्छा दिख रहा है लेकिन वैसे आठको से दिखो तो काफी फॉग है तो ब्लैन था कि तोड़ आगे जाएंगे लेकिन नहीं जाब आएंगे तो अभी है यहां से चाहांसी असी गिलोमेटर तो चाहांसी में ही स्टॉपेज लिना पड़ेगा तो महां रुकेंगे कल भी धूंद होगी लगता तो ऐसी है तो कल फिर हम लोग तोड़ा जा लेट दिख लेगे यानिकी दूसर 11 के बीच में था कि हम शाब को चार पांच बने तक घर पहुंच जाएंगे तो और ज्यादा बढ़गी जबी नदर निया रहा है मतलब आ रहा है लेकिन बहुत कम तो बही हम लोग जहासी पहुंच गे अब बज़े हैं साड़े दस हम लोग प होटल है यहां पर जिसमें उनने चेक इन किया है सुरोवर पोटी को तो होटल तो सबको पता ही है यार पोटी को एक अच्छा नाम है तो क्या दिखाओं मैं इसका अच्छी प्रॉपर्टी है तो एक्चली क्या प्लैन तो था आगे जाने का लेकिन जा नहीं पाए क्योंकि कि फॉग थी और फॉग में फैमिली के साथ जाने का कोई लॉजिक नहीं बनता लेकिन अब सुभे ब्रेकपास करके दस बजे के राउंड हम निकल जाएंगे ताकि फॉग भी थोड़ा कम हो जाए और टाइमली शाम को चार और पांच के बीचिए उन लोग अपने मोट्ट कि पांगे ब्र sack कि चृवदाएम एब मोट्ट है Rob